हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आप सभी के लिए बड़ी गुड न्यूज़ लेकर आया हूँ। जी हाँ दोस्तों, परमानेंट School Teacher Recruitment 2022 के लिए वैकेंसीज को रिलीज़ कर दिया गया है। सैलरी इसमें आप 45,000 प्लस एक्सपेक्ट कर सकते हो। इसके अलावा डीए यानी कि DNS allowance, EPF, gratuity, leave encashment, EDLI, free residence भी आपको प्रोवाइड किया जा रहा है। Free Medical Facility भी प्रोवाइड किया जा रहा है आपके लिए और आपके फैमिली मेम्बर्स के लिए भी। तो सैलरी के अलावा बहुत सारे इसमें दोस्तों बेनिफिट्स प्रोवाइड किया जा रहा है। तो पूरा वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, सभी पॉइंट्स को हम इस वीडियो में कवर अप करेंगे। और आप न्यू हो चैनल पर तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। आप सभी स्क्रीन पर देख पा रहे हो, पहले आप देख लीजिए कौन से स्कूल से इस नोटिफिकेशन को रिलीज़ किया गया है। तो D A V public, D A V fertiliser public school से, जो कि उत्तर प्रदेश में डिस्ट्रिक्ट संभल, वहाँ से इस रिक्रूटमेंट को रिलीज़ किया गया है। ठीक है, अब नीचे की तरफ जाते हैं, TGT में कौन-कौन से सब्जेक्ट है? हिंदी है, सोशल साइंस है और साइंस केमिस्ट्री है। ठीक है, इसमें एसेंशियल क्वालिफिकेशन होना चाहिए trained graduate in the respective discipline and CTET या फिर टेट होना चाहिए उत्तर प्रदेश से, अपर प्राइमरी लेवल या फिर पेपर टू क्वालिफाइड भी होना चाहिए with sixty percent marks in graduation and not below fifty percent aggregate mark at any level. ठीक है, सिक्सटी परसेंट मार्क्स होना चाहिए ग्रेजुएशन में कंपलसरी। मिनिमम टू इयर्स का टीचिंग एक्सपीरियंस होना चाहिए in the subject as TGT या फिर PRT इन सीबीएसई या फिर आईसीएसई स्कूल्स। डिजायरेबल जो कि मैंडेटरी नहीं होता है दोस्तों, ठीक है, तो आपको ये देखने की ज़रूरत नहीं है, डिजायरेबल यानी कि प्रेफरेंस। अब जो नेक्स्ट है PRT पोस्ट के लिए, अगर आप TGT पोस्ट के लिए अप्लाई नहीं कर पा रहे हो, यानी कि कुछ आपका कमी हो रहा है उसमें, तो PRT के लिए अप्लाई कर सकते हो। इसमें इंग्लिश है, हिंदी है, संस्कृत और मोरल एजुकेशन। एसेंशियल क्वालिफिकेशन होना चाहिए ट्रेन ग्रेजुएट एंड सीटेड या फिर टेट होना चाहिए क्लियर उत्तर प्रदेश से, क्वालिफाइड विथ सिक्सटी परसेंट marks होना चाहिए इन ग्रेजुएशन। ठीक है, इसमें मिनिमम वन ईयर्स का एक्सपीरियंस होना चाहिए। तो दोस्तों मुझे TGT और PRT में बीएड कहीं पर भी नज़र नहीं आ रहा है, तो अप्लाई करते टाइम आप लोग देख लीजिएगा। और इसमें सीटेड या फिर टेट होना कंपलसरी है और सिक्सटी परसेंट ग्रेजुएशन होना कंपलसरी है TGT और PRT में। अब जो नेक्स्ट है PRT भी है, इसमें फिजिकल एजुकेशन और डांस टीचर के लिए एसेंशियल क्वालिफिकेशन होना चाहिए bachelors in respective discipline from recognise university with fifty percent marks at qualifying level and one year in teaching experience in CBSE या फिर आईसीएसई स्कूल्स। तो इसमें फिफ्टी परसेंट मार्क्स होना सफिशिएंट है, डिजायरेबल यानी कि मैंडेटरी नहीं होता है। और एक काउंसलर एंड वेलनेस टीचर और स्पेशल एजुकेटर दोस्तों, ये दोनों कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर है। और ऊपर का तीनों पोस्ट PRT, PGT और TGT दोनों परमानेंट पोस्ट है। ठीक है, तो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस का जो है दोस्तों आप लोग पढ़ लीजिएगा एसेंशियल क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए। अभी एज क्राइटेरिया को डिसाइड कर ले, डिस्कस कर लेते हैं। मैक्सिमम एज लिमिट है forty years. No age bar for regular DAV employees. अगर आप डीएवी में काम कर रहे हो पहले से, कौन से भी स्टेट में हो, तो आपको दोस्तों एज बार की मैंडेटरी नहीं है, यानी कि एज बार आपका देखा नहीं जाएगा। अगर आप 45 के हो तो भी आपको उन लोग ले लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे रेगुलर डीएवी एम्प्लॉयज़ के लिए ये दोस्तों रिलैक्सेशन है एज बार में। अब यहाँ पे देख लेते हैं, देखिए यहाँ पे सभी कुछ लिखा हुआ है। आपको सैलरी के अलावा डीए दिया जाएगा, EPF, gratuity, leave encashment, EDLI, फिर सेमी फर्निश्ड आपको एकोमोडेशन दिया जाएगा जो कि बहुत अच्छा एक फैसिलिटी है। ओपीडी फैसिलिटीज़ भी दिया जाएगा दोस्तों, और in the township hospital for self and family are provided. तो आपके लिए भी दिया जाएगा और आपके फैमिली मेम्बर्स के लिए भी दिया जाएगा, ठीक है। तो बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी है, तो ज़रूर से आप लोग सभी लोग फिल कर दीजिएगा। सबमिट देयर एप्लीकेशन ऑनलाइन ही आपको सबमिट करना है और विद इन टेन डेज़। तो अभी भी आपके हाथ में दोस्तों आठ से दस दिन का टाइम है, तो जितना जल्दी हो सके आप लोग अप्लाई कर दीजिएगा, ठीक है। अगर शॉर्टेस्ट रूट से दोस्तों जो भी बस या फिर थ्री थ्री ए सी में बस में जाओगे तो उनके तरफ से आपको फेयर भी दिया जाएगा। शॉर्टेस्ट रूट का, जो दूर से जा रहे हैं उनके लिए तो शायद पॉसिबल नहीं होगा, जो शॉर्टेस्ट रूट है उनके लिए दिया जाएगा स्कूल के तरफ से फेयर जितना भी होगा, ठीक है। और एक प्लस पॉइंट है इसमें, अगर आप भारत में किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो, इंटरेस्टेड हो और एलिजिबल केस में आते हो तो ज़रूर से इस एप्लीकेशन को भर सकते हो, ठीक है। कहीं पर ऐसा रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि उत्तर प्रदेश के कैंडिडेट से फिल कर सकते हैं। तो अगर आप भारत में किसी भी कोने में रहते हो तो ज़रूर से इस फॉर्म को फिल कर दीजिएगा, बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी है आप सभी के लिए। दोस्तों अभी इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करा देता हूँ और कैसे डाउनलोड करना है एडवर्टाइजमेंट पीडीएफ बता देता हूँ आप सभी को। आप सभी स्क्रीन पर देख पा रहे हो, मैंने ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन कर लिया हूँ। DAV fertiliser public school, Indira Dham, बर बरेला डिस्ट्रिक्ट संभाल और उत्तर प्रदेश से पिन कोड भी मेंशन किया है, ठीक है। इसे आप स्क्रॉल डाउन करोगे दोस्तों तो रिक्रूटमेंट सेक्शन देख पा रहे हो, यहाँ पे ब्लिंक भी हो रहा है न्यू करके, एडवर्टाइजमेंट और डिटेल एडवर्टाइजमेंट। तो डिटेल एडवर्टाइजमेंट में क्लिक कीजिएगा डाउनलोड बटन को, तो क्लिकेबल लिंक है, आपका पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। अब एप्लीकेशन फॉर्म देख पा रहे हो, फिल ऑनलाइन फॉर्म भी है यहाँ पे, तो click here to apply online करके आप ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म को भर सकते हो। दोस्तों इनके जो पीडीएफ है, एडवर्टाइजमेंट पीडीएफ, वहाँ कहीं पर भी मेंशन नहीं किया है कि आपका एप्लीकेशन फ़ी कितना होगा। तो अप्लाई करते टाइम ऑनलाइन आप वहाँ पे देख लीजिएगा कितना फ़ी हो रहा है। मुझे तो लगता है फ्री ऑफ कॉस्ट भी हो सकता है, क्योंकि इन लोगों ने एडवर्टाइजमेंट पीडीएफ में मेंशन नहीं किया है फ़ीस इन लोग का, ठीक है। आप सभी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में विजिट कीजिए, वहाँ पर आपको इसका ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा। वहाँ से आप व्यू करके अगर आप इंटरेस्टेड हो और एलिजिबल केस में आते हो तो ज़रूर से फिल कर दीजिएगा। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आज का रिक्रूटमेंट वीडियो अच्छा लगा होगा और हेल्पफुल लगा हो तो ज़रूर से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और जितना हो सके इस वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि दूसरे को भी हेल्प मिल सके। अगर आप न्यू हो चैनल पर तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए इसी प्रकार सबसे पहले डेली रिक्रूटमेंट वीडियो पाने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट रिक्रूटमेंट वीडियो के साथ, तब तक के लिए wish you all the best, take care, thank you.